हलो प्रेंस मेरे चानल में आप सभी का एक बाल फिर से स्वागत है यह CSS 3 का एक सीरीज चल लहा है जिसमें आज में आपको responsive web design क्या होता है responsive किसे कहते है और responsive से क्या होता है आज मैं इसी के बारे में आज आपको बताऊंगा तो अभी तक आप प्रोग्रामर सकी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लेज मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब किजिए और जो बगल आपको बारे में जान लेते हैं तो यहां पर लिखा हुआ है वाट इज रेस्पोंसिव वेब डिजाइन तो यहां पर लिखा यह वेद जो आप वेड़ डिजाइन में आप अपना प्रिज का लुक डिजाइन का को नहीं को वो और ठीस के लिए हो गाँ मिस पीट्टर हो गया लेपटप ओगा अर्टेबिलेट George for it मोबायल हो गया सबी केलिए अब बनाएंगे तो वो हाँ यहां पर लिखाओं उसके रेस्पोंसिव वेब डिजाइन यूज ओनली HTML and CSS आप डेस्पोंसिव वेब डिजाइन को आप रिशीप एस्टेम और सीच्टिस के माधियम से ही बना सकते हैं तो बना यह पर बता रहा है तो मैं आपको सिंपल सब्यू में और काना चाहता हूं या यहां आप यह इमेजे के माध्यों से भी अप लिए करपा रहे होगे का क्या देखीह यह आपका कम्पुट्रय और हो गया यह आपका isswag हो गया और यह आपका मोबाइल हो गया तो यह जो एपसाइट यह कम्पुटर यह पाई इस तरह का दिखे गा टेबलेट पे इस तरह के का और मोबाइल पर इस तरह का दिखेगा मिस डिश्पोंसिब का मतलब यह है कि आप जो एप साइट बनाएंगे वह कुंप्यूटर हो गया लेपटप होगा टेबलेट होगा या मोबाइल हो गया आपका स्क्रीन दिखरे नहीं आपका आप जो एप साइट बना है वह हर एक हुआ ना आपको लगे तो फोड़ एक जांपल के लिए मैं यहां पर देखिए माले जेकर यही एक एप साइट है ठीक है तो यह किस मोड में है यह एक डेस्ट अप मोड में है तो इसी को जैसे मैं यहां से आई फोन फोर में इसको देखता हूं कर यह एप साइट कैसा जिसका नामे को मोबाइल टेस्टर मड़ डिल स्पोंसी मोड टेस्टर एक अरे बिटा एक उसको डाउड काली काली जेगा तो जैसे यह है यहां पर है यहां पर बिकरान नहीं है देखे पृन्ट जिस्तर अका यह इसमें गॉन तेंट दिख रहा है यह मतला नहीं कि जो यह यह पर इतना बढ़ाई इसमें देखेता है जो यह यह पर इतना सारे इतना सान। शैसे जितना नौलेज मिल रहा है यह भी मुबाईल में भी सो उतना ही लुष मिलेगा यह सिर्फ यह इसके इस स्क्रीन चोटा है तो यह जो यह इस पे जो है वह भी इस पर ही कुन्टेंट है तो जो इससे नॉलेज मिलेगा वह भी इस एपसाइट से ही नॉलेज मिलेगा देख्या फिरेंस तो इसी को हम लोग रेस्पोंसिव के नाम से जानते हैं तो देखिए एक यह भी एफसाइट प्रेंट्स हो गया अगर आप इसको भी छोटा या बारा करेंगे तो देखिए यह हर स्कीन पर आपको परफेक्ट दिखेगा देखिए इसका जो को पॉन्टेंट है जी वह इधर उदर नहीं भी खेलेगा ठीक ठीक है फ्रेंट्स तो इसी को हम लोग रेस्पोंसिव कहते हैं जो हर एक डिवाइस पे बेटर लुक दिके और उसका लुक में कहीं भी आपको दिकत देखने को ना मिले उसके बार प्रेंट्स है टाइप आप मिसे डिशुन्सपॉंसिट कितने परकार का होता है तो जेनरिंशे मैレसुन्सलीव ठीक होता है एक होता है अडिप्तिव और एक होता है फ्रोट रएस प Rudolph इंसीव टोटोटके एटेपिव टिल में हो याह होता है कि आपको आपको म मोबाईल के लिए और लोग आपको कुण आपको एस्टेमेल स्टेस फाइर बनाना होगा टेबलेट के लिए अलग और कॉम्पूटर के लिए अलग वोटा हर एक डिवाइस के लिए आपको अलग अलग कोडिंग करना पड़ेगा तो इसको हम लोग अडेप्टिव के नाम से जानते हैं उसके बात प्रहा है फ्लोड रेस्पॉंसी फ्लोड रेस्पॉंसी में होता है कि एक एपसाइट मिस आप स्कीमर या सीचस के मार्दियम से एक एपसाइट बनाएंगे उसको हर एक स्क्रीन साइज में स्क्रीन साइज हर एक स्क्रीन साइज में आपका कॉंटेंट चेंज नहीं होगा आपका बट कुम्पीटर कुछ अलग डिजाइन में दिखेगा टेबलेट पे अलग और मोबाइल पे अलग मंगर एडेप्टिव में है कि हर एक स्क्रीन साइज के लिए आपको अलग अलग एफसाइट आपको बनाना होगा तो यह यह टाइप ओप रेस्पोंसिब तो आई हो प्रें आपको रेस्पोंसिब आच्शी तरह से आना चाहिए किसका इंडिस्ट्री में बहुति डिवान डिमांद एच्टी और कोई भी आप से अगर रो बनाता है कोई पर मैंन आपसे ऐसली बनाता है तो अगर उसको रेस्पोंसिब के बारने पाता नहीं होगा तो इतना जरू कर लोगा एक कॉंपीटर पर भी अचिस़ अरिक्या ऌफरी अर्शी तो एक चाहिए तो आप आप समझे समय ले जाएगा कि आपको द्रस्पंसी बनाना है ऐब कंपानी भी कंपानी技 다양한 को है हाइड कलती है जी जिसको डुड़ेस्पोंसिव अच्छी तरह से बनाना आता हो सो फ्रेंज आप कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा अगर इससे लिलेटेट कोई डाउट है तो आप कमेंट करके बताएं मैं उसका लिफ पर जरूर दूंगा और अभी तक आप में चानल को सब्सक्राइब नहीं किये तो प्यूज में चानल को भी सब्सक्राइब कर दिजिए और जो बगलने पेल आइकन है उसको भी आप दबा दिजिए सो फ्रेंस हैंक्स पर वाचिंग